नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel DK study online. दोस्तों, मैं प्रत्येक दिन आपके लिए महत्वपूर्ण गणित की कुछ Tricks लाया करता हूं और आज दोस्तों मैं आपके लिए लघुत्तम समापवर्तक एवं महत्तम समापवर्तक के चार महत्वपूर्ण Tricks लेके आया हूं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप नए दोस्तों से मेरा आग्रह है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। चलिए दोस्तों, करते हैं शुरू। दोस्तों, आज का पहला ट्रिक जो है वह सबसे बड़ी संख्या जिससे संख्या ए और बी में भाग देने पर क्रमशः यक्स और वाई शेष बचें, तब वह संख्या निकालना हुआ तो कैसे निकालेंगे। इसके लिए दोस्तों हम लोग करते क्या हैं, जो संख्या ए है उसमें से जो शेष बच रहा है यक्स घटा देंगे और जो संख्या बी है उसमें से शेष जो वाई बच रहा है उसको भी घटा देंगे और दोनों का निकाल लेंगे मस है। चलिए दोस्तों देखते हैं। अब एक एग्जाम्पल है दोस्तों, देख लीजिए। वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे 2840 एवं 3114 में भाग देने पर क्रमशः 5 और 9 शेष बचे। तो दोस्तों देखिए क्या करेंगे हम लोग कि सबसे पहले 2840 में से 5 घटा दीजिए। 2840 में से 5 घटा देंगे दोस्तों तो आएगा 2835। उसके बाद दूसरी संख्या दी गई है 3114 में से 9 घटा देंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों इसी ट्रिक पे ये सवाल लग रहा है। तो इसके बाद 3105 आया। तो दोस्तों 2835 एवं 3105 का, का हम मस निकालेंगे तो मस आपका आएगा 135। मस आपका दोस्तों आएगा 135 और यही आपका जो होगा उत्तर होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों दूसरे ट्रिक की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा ट्रिक है दोस्तों कि वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करिए जिससे कि ए बी सी संख्याओं को भाग देने में प्रत्येक दशा में यक्स शेष बचता है। तब कैसे निकालेंगे दोस्तों, ट्रिक नंबर एक से ही रिलेटेड ये भी है। तो ए में से यक्स घटा दीजिए, बी में से भी यक्स घटा दीजिए, सी में से भी यक्स घटा दीजिए और सबका मसा निकाल लीजिए। आइए एग्जाम्पल से समझते हैं दोस्तों। अब एग्जाम्पल में जो दिया है दोस्तों देखिए, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे कि दो हज़ार दो सौ चौरासी, छः सौ अट्ठानवे एवं एक हज़ार छः सौ अट्ठारह में भाग देने पर प्रत्येक दशा में आठ शेष बचता है। देखिए दोस्तों करेंगे क्या, तीनों संख्याओं में से आठ घटाना है। जैसे देखिए दोस्तों दो सौ चौरासी में से आठ घटा दिए और छः सौ अट्ठानवे में से भी आठ घटा दिए और एक हज़ार छः सौ अट्ठारह में से भी आठ घटा दिए। और तो घटाने के बाद क्या हुआ दोस्तों, तीन संख्याएं प्राप्त हुई, दो सौ छिहत्तर, छः सौ नब्बे और सोलह सौ दस। इन्हीं तीनों संख्याओं का दोस्तों निकाल लेते हैं मस, और मस निकालेंगे तो आएगा छियालीस। तो दोस्तों है ना आसान तरीका। चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं अगले ट्रिक की तरफ।
तीसरा ट्रिक जो है दोस्तों, यदि दो संख्याओं का लस उसके म स का यक्स गुना हो तथा उसके ल स एवं म स का योग ए हो, तब अगर संख्या निकालनी हुई, तब म स निकालना हुआ या ल स निकालना हुआ या पहली या दूसरी संख्या निकालनी हुई तो किस तरह निकालेंगे। तो इसके लिए देखिए दोस्तों कुछ फार्मूला होते हैं। फार्मूला अगर म स निकालना हुआ तो हम ए मतलब ल स म स का जो योग है उसके बटे यक्स धन एक, और यदि ल स निकालना हुआ तो दोस्तों सेम चीज़ देखिए ए एक्स बटे यक्स प्लस वन, इस फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे। और यदि पहली संख्या दी गई है यम और दूसरी संख्या निकालनी है तो इस फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे, ए स्क्वायर प्लस एक्स को बटे हो जाएगा यक्स प्लस वन का होल स्क्वायर गुणे यम। देखिए दोस्तों एग्जाम्पल समझते हैं। एक एग्जाम्पल है, दो संख्याओं का लस उसके म स का, दो संख्याओं का लस उसके म स का दोस्तों दस गुना है। दोनों संख्याओं में से एक संख्या दी गई है नब्बे है एवं उसके ल स म स का योगफल दिया है इतना, तो बताइए दूसरी संख्या क्या होगी। तो इसमें दोस्तों ट्रिक नंबर तीन लगेगा, जो कि हम लोग ऊपर देख रहे थे अभी, तो ट्रिक नंबर तीन इसमें इस्तेमाल होने वाला है। तो इसमें देखते हैं दोस्तों कैसे हल करेंगे हम लोग। तो इसमें देखिए यक्स बराबर दो सौ दस दिया है, यक्स बराबर दो सौ दस दिया है दोस्तों, क्योंकि दिया है कि ल स जो है म स का कितना है दो सौ दस गुना है। और उसके बाद इसमें आपका जो है यम नब्बे दिया है दोस्तों, ए बराबर तीन हज़ार एक सौ साठ दिया है। और ट्रिक नंबर तीन के फार्मूला में इसको रखते हैं। देखिए दोस्तों सेम सेम उसी तरह से है, इसमें कोई अंतर है नहीं। और यहाँ जो था ए स्क्वायर, ए स्क्वायर है तो यहाँ देखिए दोस्तों ए तीन तीन हज़ार एक सौ पैंसठ दिया है, तीन हज़ार एक सौ पैंसठ दिया है, तो ये दो बार लिख दिया, मतलब ए स्क्वायर गुणे दो सौ दस यक्स हो गया दोस्तों। अब यहाँ यक्स प्लस वन का होल स्क्वायर है, यक्स की जगह लिखे हैं दो सौ दस धन एक का होल स्क्वायर गुणे नब्बे। इसके बाद सॉल्व कर लिए हैं दोस्तों, आ गया है पाँच सौ पच्चीस। तो दोस्तों ये जो आपका ट्रिक है बहुत ही सरल है और साथ साथ इसको आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तों। लेकिन तीनों सूत्रों को याद रखना होगा आपको, जिसमें तीनों सूत्र आपको देखिए दोस्तों यहाँ म सा निकालने के लिए, ल सा निकालने के लिए, और यदि पहली संख्या दी गई है तो दूसरी संख्या निकालने के लिए इस फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे। चलिए दोस्तों अगले ट्रिक की तरफ बढ़ते हैं। ट्रिक नंबर फोर, यदि कोई संख्या दो संख्याओं, यदि कोई संख्या दो संख्या यक्स और वाई के वर्गों के अंतर के बराबर हो तब संख्या क्या होगी। तब संख्या क्या होगी, करणी में यक्स प्लस वाई एक कोष्ठ में, एक कोष्ठ में यक्स माइनस वाई। चलिए दोस्तों एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल है, वह संख्या ज्ञात करें जिसका वर्ग जिसका वर्ग 130 एवं 50 के वर्गों के अंतर के बराबर होगा। तो ट्रिक बहुत ही सिंपल है दोस्तों, अभी आपने ऊपर भी देखा कि करणी में एक्स प्लस वाई एक कोष्ठ में, एक्स माइनस एक, एक्स माइनस वाई एक कोष्ठ में। अभी संख्या निकालने के लिए देखिए दोस्तों क्या करेंगे, उसी तरह इसको में रखे हैं, देखिए ध्यान से, ये आपका यक्स हो गया, ये वाई हो गया, यक्स प्लस वाई और यक्स माइनस वाई, इसमें जोड़ दिए 180 आया और इसमें से घटा दिए 80 आया और हल कर लिए दोस्तों, तो उसके बाद आया आपका 120। तो दोस्तों आज के लिए फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। कल मैं फिर आपके लिए कुछ नए ट्रिक्स लेके आऊँगा दोस्तों, और इसके लिए करें आप इंतज़ार। हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूला करिए। नमस्कार दोस्तों।